Preview.
Dreams, dream, dream. Hackers.
तो तो ये हमारा MySQL का सेकेंड ट्यूटोरियल है। तो इसमें हम सीखेंगे ये कमांड जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है, show databases, मतलब database शो करने के लिए यूज़ होती है। दूसरी create databases, आप databases क्रिएट कर सकते हो। यूज़ से आप आ, उस database को यूज़ कर सकते हो जो आपने बनाई या पहले से बनी है। create table से आप टेबल बनाते हो और डिस टेबल से आप टेबल का डिस्क्रिप्शन देखते हो, ये शॉर्ट फॉर्म है। insert into table command से आप टेबल में कुछ भी डाटा है वो इंसर्ट कर सकते हो और select *from से आप जो भी डाटा आपने टेबल में डाला है वो आप देख सकते हो। तो ये सब जो कमांड है बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हम आज प्रैक्टिकली हमारे वीडियो में देखने वाले हैं। तो हम शुरू करते हैं show database command से। तो पहले देखेंगे कि कैसे स्टार्ट करते हैं। चलो ठीक है, तो अभी हमें termux ऐप के आइकॉन को क्लिक करना है और उसे ओपन करना है। termux ऐप आपको प्ले स्टोर में भी मिल जाएगा। ठीक है, अभी हमें टाइप करना है mysqld। तो mysqld type करने के बाद एंटर करना है और आपका सर्वर जो है वो शुरू हो जाएगा। ठीक है, MySQL का सर्वर जो है अभी MariaDB server दिख रहा है आपको, तो ये sql के लिए काम करता है। तो अभी वो शुरू हो चुका है MySQL का सर्वर और पॉड भी एस्टैब्लिश हो चुका है। आपको left to right finger swipe करने के बाद ये व्हाइट वाला स्क्रीन आ जाएगा। न्यू सेशन पे क्लिक करना है इसमें। अभी आप न्यू सेशन खोलोगे तो उसमें आपको जो है वो आगे की कमांड डालनी है। तो पहले आपको लेफ्ट टू राइट स्वाइप करना है। अभी ये न्यू स्क्रीन आ गया आपके सामने। ठीक है, तो उसमें आपको टाइप करना है सिंपली, हम MySQL चलाने वाले हैं तो आपको MySQL डालना है। उसके बाद ठीक है, अब हम हमारे जो है वो database में आ चुके हैं। तो हमें यहाँ पे चेक क्या करना है, हमें कौन सी कमांड सीखनी है वो डालनी है शुरू से। पहले हम चेक करेंगे show databases, हमारे पास कौन सी database अवेलेबल है वो चेक करेंगे। स्क्रीन पे आपको कमांड दिख रही होगी show databases की येलो कलर में, वो यहाँ पे आपको टाइप करनी है show databases और सेमीकोलन देना है लास्ट में, वो भूलना नहीं है। ठीक है, तो अभी हमारे पास जो डाटा databases अवेलेबल है वो सब की लिस्ट आ चुकी है। ठीक है, तो पहले से हमारे बने हुए databases की लिस्ट हमें मिल जाती है। अब हम करेंगे नई database तैयार। तो नई database बनाने के लिए हमारा कमांड रहता है क्रिएट databases और database का नेम, जैसे हमारा database का नेम है एम्प्लॉय, तो वो हमने डाला है और आखिर में डालना है हमें सेमीकोलन, और सेमीकोलन डालने के बाद आपको बस सिंपली एंटर करना पड़ता है, बस कमांड को नहीं बोलना है।
आपको जो भी सिंटैक्स है वही आपको फॉलो करना है। अगर आप सेमी कॉलन नहीं डालोगे तो आपको एरर दिखेगा। और जब आप एंटर करते हो तो उसका टाइम और क्वेरी ओके ऐसा लिख के आता है। देखिए query okay, one row affected. Database जो है रो कॉलम में काम करती है तो रो अफेक्टेड ऐसा लिख के आता है। जब भी आप कोई भी क्वेरी एग्जिट करोगे नीचे आ जाता है, उसका टाइम भी दिखता है। अभी show databases करेंगे फिर से, जो हमने database बनाया एम्प्लॉय वो उसमें आता है क्या देखेंगे। देखिए सेकेंड नंबर पे हमें दिख रहा है कि एम्प्लॉय database क्रिएट हो चुका है अभी। तो अभी हमें वो database यूज़ करना है, मतलब उसमें हम जो है हमारा टेबल बनाएंगे, जो भी हमें काम करना है वो टेबल उसमें बनेगा, ठीक है। तो यूज़ एम्प्लॉय लिखना है आपको और सेमीकोलन देना है सिंपली, ठीक है। तो हम वो database में हम टेबल बना सकते हैं। अभी database चेंज करके लिख के आ रहा है, ठीक है। database अभी हमारा जो वो चेंज होके एम्प्लॉय बन चुका है। तो अभी हम बनाएंगे उसमें टेबल। तो टेबल बनाने का कमांड क्या है, create table और टेबल का नाम जो हमारा अभी टेबल को नाम दे रहे हैं हम ई एम पी, शॉर्टकट दे रहे हैं। तो शॉर्टकट में नाम लिखा हमने ई एम पी और ब्रैकेट ओपन किया है। अभी जो भी फील्ड लेने हैं हमको वो लेंगे हम। पहले हम ले रहे हैं नेम और उसका टाइप ले रहे हैं varchar two hundred, मतलब हम कैरेक्टर ले रहे हैं तो टू हंड्रेड ट्वेंटी कुछ भी आप दे सकते हो, जितना लंबा नेम रहेगा उसके हिसाब से आप दीजिए, ट्वेंटी दोगे तो भी चलेगा। पहले ले रहे हैं नेम, आप एक ही लाइन में भी लिख सकते हो, लेकिन मैं अलग अलग लाइन पे ले रहा हूँ उसे। कॉमा देना मत भूलिए, कॉमा देना है आपको। आप एक लाइन में लिखोगे तो भी चलेगा। उसके बाद मैं ले रहा हूँ job varchar two hundred ले रहा हूँ, आप कम भी ले सकते हो उसको। तो या इसमें हम एक्सेप्ट करेंगे यूजर से जॉब, नेम, मतलब जो भी, और इसमें सैलरी। आपको बस ध्यान में रखना है कि आपको जो भी फील्ड चाहिए वो आप टेबल में ऐड कर लीजिए और सिंटैक्स को फॉलो कीजिए। अगर इसमें कॉमा नहीं रहता तो टेबल में एरर आ जाएगी, ठीक है। तो अभी हमने देखिए आप पहले में क्या नेम लिखा है, दूसरे में जॉब और तीसरे में अभी सिटी ले रहे, तो सभी में जो है varchar दिख रहा है आपको, varchar two hundred. अभी आखिर में हम कॉमा नहीं डालेंगे क्योंकि हमने ऊपर जो ब्रेस ओपन किया है, जो ब्रैकेट, वो ब्रैकेट हम नीचे जाके क्लोज कर रहे हैं और सेमी कॉलन दे रहे हैं, जिससे ये जो है ये कंप्लीट हो जाएगा कमांड क्वेरी का, ठीक है। तो अभी क्वेरी ओके हो चुकी है, राइट। तो अभी जो है हमारा वो टेबल बन चुका है। तो इस टेबल में क्या क्या है वो भी कंटेंट हम देख सकते हैं डिस्क्राइब कमांड से। ये डिस्क्रिप्शन करती है, D E S C shortcut है। तो अभी ये डिस्क्राइब करेंगे हमारे टेबल को। तो टेबल में क्या क्या है वो दिख रहा है। फील्ड कौन से है हमारे पास, जॉब, सॉरी नेम, जॉब और सिटी, ये तीन फील्ड है हमारे पास।
और उसका टाइप भी दिखाता है आगे, varchar two hundred, नल है क्या, यस यस यस। और इसमें की की हम आगे सीखेंगे, तो की को रहते प्राइमरी की देंगे, प्राइमरी की कैसे देना है, की के कौन कौन सा टाइप है, वो सभी हम सीखेंगे। तो प्राइमरी की का यूज़ क्या होता है, ये सब जो है वो हम अगले ट्यूटोरियल में सीखेंगे। फिलहाल तो हम आपके बेसिक्स क्लियर करके ले रहे। तो ठीक है, ये टेबल का डिस्क्रिप्शन है। और अभी हम देखेंगे कि जो है वो अभी टेबल के फील्ड तो बन चुके हैं, लेकिन आगे क्या होगा, तो आगे की कमांड हम देखते हैं। हमें जो है अभी ये टेबल को डाटा इंसर्ट करना है, तो डाटा इंसर्ट करने का कमांड क्या रहता है, insert into table name रहता है। तो इंसर्ट हमारे टेबल का नाम ई एम पी है, तो हमने क्या डाला, insert into E M P values, values लिखना मत भूलिए, वैल्यूज लिखना ही पड़ेगा। Insert into E M P values, bracket open करेंगे और उसमें क्या क्या, पहले क्या लिया है आपने, नेम। तो कभी भी भूलना मत, आप सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में आपको नेम देना है पहले। अब अगर आप आ, जैसे इन्वर्टेड कॉमा में अगर नहीं लोगे तो आपके जो है वो रॉन्ग हो जाएगा पूरा। तो नेम में हमने नेम ले लिया पहले, तो नेम हमने लिया है manasi, ठीक है। पहले हमारा नेम का फील्ड था, उसके बाद हमारा क्या है फील्ड, ऊपर देखिए आपको फील्ड दिखेंगे। तो दूसरा फील्ड है हमारा जॉब, सही है। तो अभी जॉब, तो जॉब मतलब कोई भी डेजिग्नेशन, वो क्या जॉब करता है कंपनी में, वो हमें लिखना है, ठीक है। तो हम manasi का जॉब लिख रहे हैं Artificial intelligence, मतलब वो Artificial intelligence के डिपार्टमेंट में अगर कंपनी में काम करती है, ऐसा हम लिख रहे, ठीक है। तो अभी हमें कॉमा देना है, उसके बाद हमने सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में ही लिख रहे हैं। ये वार क्या रहे, मतलब कैरेक्टर्स है जो हमें सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में ही लिखने पड़ता है। उसके बाद हमें उसकी सिटी डालनी है, तो सिटी में हम डालेंगे pune सिटी, ठीक है। तो हमारी सिटी कौन सी है अभी, pune. उसके बाद डालेंगे हम, अभी कॉमा नहीं देना क्योंकि ये आखिर का फील्ड है, आखिर का रहता तो उसे कॉमा नहीं देते, डायरेक्ट ब्रैकेट कंप्लीट और सेमीकोलन देके एंटर कर देंगे। तो अभी क्या लिख के आ रहा है, query okay one row affected, मतलब जो आपकी क्वेरी है, जो आपने पहला रिकॉर्ड इंसर्ट किया है वो सक्सेसफुल है, आपको कोई भी एरर नहीं आ रहा। जब ये क्वेरी ओके लिख के आता है तो समझ लीजिए आपकी जो क्वेरी है वो ओके है, उसमें गलत कुछ भी नहीं है। अगर उसके अलावा अगर कुछ लिख के आता है नीचे तो समझ लीजिएगा कि आपकी उसमें एरर आ गई है, ठीक है। तो हम अभी जो भी रिकॉर्ड इंसर्ट किया उसे देखते कैसे है, तो उसे देखने के लिए ये अलग से कमांड है, Select star from table name, जहाँ पे हमें ई एम पी डालना है। Select star from, star और फ्रॉम में कोई भी गैप नहीं देना है, ठीक है। Select star from E M P और सेमीकोलन देके हमने एंटर किया तो हमें मिल गया हमारा पहला रिकॉर्ड, जिसमें नेम, हमने जो नेम इंसर्ट किया था manasi, जॉब टाइटल था उसका Artificial intelligence और सिटी थी pune. ये हमारे database में जो है सक्सेसफुली स्टोर हो चुके हैं, राइट। ठीक है, तो हमने ये भी कमांड देख लिया। अभी सिलेक्ट का यूज़ क्या होता है, हमने क्रिएट देखा, show databases देखा, यूज databases देखा, सिलेक्ट भी देखा। अभी इंसर्ट, ठीक है, हमने एक रिकॉर्ड इंसर्ट कर लिया, हम अभी दूसरा रिकॉर्ड भी इंसर्ट करते हैं। इसमें insert into E M P values bracket open करेंगे, उसके बाद हम डालेंगे। अभी ब्रैकेट ओपन करने के बाद जैसे भी आपके जो भी फील्ड थे उसी के हिसाब से आपको लेना है। नेम में नेम ही लेना है, तो नेम में लेंगे हम पूजा। उसके बाद पूजा का जॉब टाइटल आप जो देना चाहो वो दे सकते हो। हम फिलहाल तो हम यहाँ पे चेंज कर रहे हैं क्योंकि सभी की जॉब डेजिग्नेशन कंपनी में एक जैसी तो नहीं होती, ठीक है। तो हमने अभी पहले के लिए Artificial intelligence यूज़ किया था, इसके लिए हम कर रहे हैं डेटा साइंटिस्ट यूज़। तो double inverted sorry single inverted comma complete, उसके बाद कॉमा देंगे हम और नीचे उसकी सिटी डालेंगे। तो सिटी हम सेम ले रहे हैं सभी के लिए, आप अलग भी डाल सकते हो। तो एक कंपनी pune की कंपनी, इसलिए हमने pune डाला है। ब्रैकेट कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद सेमी कॉलन दे देंगे, ठीक है। तो क्वेरी ओके हो जाएगी, राइट। कंपनी का कहाँ के भी हो सकती है, राजस्थान की हो सकती है, यू पी की हो सकती है, महाराष्ट्र की हो सकती है। तो आप उसके हिसाब से आप एड्रेस ले लो, कुछ भी डाटा दे सकते हो आप database से। बाद में अभी ये रिकॉर्ड इंसर्ट हुआ है कि नहीं हमें चेक करना है, तो दोबारा हम चेक करने के लिए सेम कमांड डालेंगे, select star from E M P. तो उसी सेम कमांड से हमें जो जितने भी रिकॉर्ड्स हैं हमारे टेबल में वो शो हो जाते हैं। select *from का मीनिंग होता है जो भी डाटा टेबल में है वो ऑल डाटा दे के, इसलिए हम स्टार यूज़ कर सकते हैं। और पर्टिकुलर डाटा भी कैसे देखा जाता है टेबल में से, जो चाहिए वही, तो वो भी हम अगले ट्यूटोरियल में देखें, क्योंकि हम स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं, सही है। तो उसी के हिसाब से हम जा रहे हैं। अभी हम इंसर्ट कर रहे हैं अगला रिकॉर्ड। अभी दो रिकॉर्ड आ गए, manasi का आ गया और पूजा का भी आ गया, ठीक है। वो भी विदाउट एरर हमने कंप्लीट किया है। सिंटैक्स फॉलो करोगे तो आपको सिंगल एरर भी नहीं आएगा, ठीक है। तो insert into E M P values, again हमें एंटर करना है नेम। तो नेम कैसे लेते हैं, सिंगल इन्वर्टेड में ही लेंगे। सिंगल इन्वर्टेड कॉमास में हम अपना नेम डाल रहे हैं। अभी हमने पहला नाम लिया था manasi, दूसरा लिया पूजा और तीसरा ले रहे ऋतुजा, ठीक है, जब भी आप कोई कोई भी आप क्वेरी एंटर करते हो आपके उसमें, बराबर है, तो गलती कहीं पे नहीं होती। गलती एक तो कॉमा नहीं तो कॉलन, ये दोनों ही चीज़ों में हो जाती है। वही देना कोई ना कोई भूल जाता है, बाद में शुरू से करना पड़ता है सब, शुरू से डालो, ये डालो, वो डालो। उससे अच्छा है कि आप पहले से ही गलती मत करो, थोड़ा स्लो हो जाएगा तो भी चलेगा, लेकिन comma, double single inverted comma और सेमी कॉलन ये देना भूलना नहीं है। आप जब पहले बार ट्राई करोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या बता रहा था ये। ठीक है, तो इसका हमने फील्ड ले लिया है सॉफ्टवेयर डेवलपर और इसका सिटी ले रहे हैं हम pune. अभी क्वेरी कंप्लीट करने के लिए हम ब्रैकेट कंप्लीट और सेमी कॉलन, उसके बाद हमारा क्वेरी ओके आ गया और रो अफेक्टेड, रो में हमने डाटा डाला है तो वन रो अफेक्टेड आ गया, बराबर। हमने जब खाली टेबल बनाया था जो एम्प्टी था तो जीरो रो अफेक्टेड आया था, अभी यहाँ पे वन रो अफेक्टेड आ रहा है, तो मतलब हमारा एक रो में डाटा इंसर्ट हो चुका है। तो ऐसे तीन रो बन चुके हैं हमारे। फिर से हम देखेंगे, देखिए तो अभी तीसरा रिकॉर्ड एंटर हो चुका है ऋतुजा के नाम से, जॉब उसका है सॉफ्टवेयर डेवलपर और सिटी उसकी pune है। तो तीनों के तीनों रिकॉर्ड हमने इंसर्ट कर दिए। तो हमने सक्सेसफुली सीखा है टेबल कैसे बनाते हैं।
जितनी भी क्वेरी कमांड्स हमने डाली है आपको आसानी से हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपको कोई प्रॉब्लम ना आए इसलिए मैं ये सारी कमांड डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, तो आप चेक कीजिए और वही कॉपी पेस्ट करके भी आप रन कर सकते हो।
तो अगर दोस्तों आपको ये जो है हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ ये वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे लिए कमेंट भी कीजिए। आपको क्या चाहिए और किस तरह की वीडियो और भी चाहिए तो हमें आप बताइए, सजेशन भी दीजिए। हम आपके सजेशन को ध्यान में रखते हुए आपके लिए अगली वीडियो भी लेके आएंगे। प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और बेल आइकॉन को दबाइए। Happy learning.